हाँ जी बेटा। सो, आज हमने आफ्टरनून की क्लास में, मैं बहुत बढ़िया हूँ बेटा, हमने आज आफ्टरनून की क्लास में हम अपने रजिस्ट्रेशन के चैप्टर को पूरा क्लोज किया। आप ये मत समझिए कि हमने सिर्फ एक रजिस्ट्रेशन के चैप्टर को क्लोज किया है। मैंने उस चैप्टर के अंदर कई सारे ऐसे कॉन्सेप्ट्स को इन्वॉल्व कर दिया था जो आपको पूरे सिलेबस में हेल्प करेंगे। कई सारे कॉन्सेप्ट्स ऐसे आपको लगेंगे कि सर ये तो आपने फर्स्ट क्लास में करवा दिया था, आपके माइंड में चीजें आएंगी अगर आपने उस पूरे चैप्टर को, पूरे लेक्चर्स को बिल्कुल सही से समझा है और सुना है। आपको हर एक मोमेंट पे चीज समझ में आएगी कि सर कई सारे चैप्टर्स मुझे आपको ऐसा लगेगा कि सर आपने तो ये पूरा चैप्टर ही रजिस्ट्रेशन में करवा दिया, आपको ऐसा भी फील आएगा। And that was my main intent to cover this chapter at the very beginning, because that is way I thought कि आप उसको पूरे के पूरे सिलेबस को कोरिलेट कर पाएंगे। First thing. सेकेंड थिंग, उसके अंदर कई सारे ऐसे टॉपिक, कई सारे ऐसे वर्ड्स हमने कवर किए जो आप हम धीरे धीरे आगे सिलेबस में कवर करेंगे। ठीक है, तो रजिस्ट्रेशन ऐसा नहीं है कि बहुत ही बेसिक चैप्टर है, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर था। हमने ये भी देखा कि प्रैक्टिकल सिनेरियो में रजिस्ट्रेशन कैसे होता है। I hope आप लोगों को चीज़ सारी समझ में आई होंगी। अगर नहीं भी आई है तो स्टिल आप दोबारा लेक्चर को देखिए, फिर भी नहीं आता है हमारे पास लाइव सेशन है, आप यहाँ पे अपना क्वेश्चन डालिए, आप टेलीग्राम में जुड़े हुए हैं वहाँ पे क्वेश्चन डालिए, आपको एक WhatsApp नंबर भी थोड़ा टेक्निकल चल रहा है, WhatsApp नंबर भी दे दिया जाएगा, वहाँ भी आप क्वेश्चन अपने पुट कर सकते हैं। So don't worry about it कि सर हमारे क्वेश्चंस कैसे सॉल्व होंगे, हमारे डाउट्स कैसे सॉल्व होंगे। मैंने अभी आपको इनिशियली लेवल पे टेलीग्राम का ग्रुप दे दिया है, उस पर आप ज्वाइन करके अपने क्वेश्चंस पूछ सकते हैं मुझसे। ठीक है, उसी के कंटिन्यूएशन में अब हम आगे चलते हैं, जो हमने बीच में कवर किया था कि Reverse charge mechanism का कॉन्सेप्ट हमने देखा था कि रिवर्स चार्ज में क्या होता है, वो हमने देख लिया था बेटा। ठीक है, तो अब रिवर्स चार्ज के अंदर मैं बार बार बोल रहा हूँ कि हमारी 16 सेट ऑफ सर्विसेज हैं जो हमारी इसमें कवर होती हैं, कि ऐसी कौन सी 16 सर्विसेज हैं जिसको गवर्नमेंट को बोलना पड़ा कि जो रेसिपिएंट है उसको टैक्स देना पड़ेगा। बेटा मैं आपको WhatsApp पे भिजवा दूंगा, आज जब मैं क्लास ओवर करके नीचे गया ऑफिस में तो मेरी टीम आज थोड़ा जल्दी चली गई थी, तो मैं आपको मंडे को आपको WhatsApp का लिंक WhatsApp करवा दूंगा। ठीक, हाँ, सो हम रिवर्स चार्ज पे थे। तो रिवर्स चार्ज में बेटा क्या होता है कि हमने ये चीज़ हम बार बार फोकस देख रहे हैं कि रिवर्स चार्ज सर होता क्या है। रिवर्स चार्ज में ये होता है बेटा, जो हम बार बार स्टार्टिंग से देख रहे हैं, और ये भी सोचिए कि इसकी ऐसी ज़रूरत क्यों आन पड़ी कि डिपार्टमेंट को ये एक अलग से कॉन्सेप्ट बनाना पड़ा।
कि फॉरवर्ड चार्ज, रिवर्स चार्ज ये क्यों करना पड़ा डिपार्टमेंट को, तो उसके पीछे एक रीजन था। वही सारी चीज़ें हम, हम कॉन्सेप्ट समझ चुके हैं क्या होता है, हम फिर से समझेंगे कॉन्सेप्ट क्या होता है और उसी में हम आज इस चैप्टर को पूरा क्लोज कर देंगे। आज रिवर्स चार्ज हम पूरा कर लेंगे बेटा, सोलह सर्विसेज हम आज ही देख लेंगे, ठीक है। अगर कुछ बचा तो हम कल मॉर्निंग में टेकअप कर लेंगे, बट मेरा फोकस यही रहेगा कि मैं रिवर्स चार्ज को आज पूरा क्लोज करवा दूं, ठीक है बेटा। तो देखिए जैसे आपको फर्स्ट स्लाइड में दिख रहा होगा कि रिवर्स चार्ज, ठीक है, इसमें क्या हो रहा है कि कोई रिसीवर है, कोई सप्लायर है, बैंक भी आ गया, deposit GST on with government on behalf of supplier, sir ऐसा क्यों लिखा हुआ है। फिर आपने ये देखिए सर, परचेजर है, सप्लायर है, ये जीएसटी रजिस्टर्ड है, ये विदाउट पेमेंट, विदाउट जीएसटी के पेमेंट कर रहा है। तो लाइक एक एक स्लाइड का, एक एक इमेज का पर्पज है, समझ रहे हैं आप कि ये यहाँ पे क्यों रखी गई हैं, ठीक है। अभी मैं आपको फिर से आगे बढ़ने से पहले फिर से मैं आपको थोड़ा सा रिकॉल करवा देता हूँ, ठीक है, फिर से रिकॉल करवाता हूँ। जैसे हमने स्टार्टिंग में देखा था बेटा, हमने बिल्कुल बिगनिंग में क्या देखा था, मैंने आपको बताया था बेटा, एक होता है मेरा फॉरवर्ड चार्ज, एक होता है सॉरी फॉरवर्ड चार्ज और एक होता है मेरा रिवर्स चार्ज, ठीक है। फॉरवर्ड चार्ज में क्या होता है, यहां पे भी सप्लायर है मेरा और यहां पे भी मेरा रेसिपिएंट है, इधर भी मेरे पास सप्लायर है और इधर भी मेरे पास रेसिपिएंट है, ठीक है बेटा। इधर भी सप्लायर है, इधर भी सप्लायर है, इधर भी रेसिपिएंट है, इधर भी रेसिपिएंट है, ठीक है। फॉरवर्ड चार्ज में क्या होता है, supplier will collect GST from recipient, sorry, and will pay to the government. Concept समझ लीजिए बेटा, बहुत हेल्प करेगा। हम पहले कर चुके हैं, मुझे पता है, आपको पता है, बट मैं फिर से एक बार रिकॉल करवा रहा हूं। रेसिपिएंट क्या होता है, recipient will pay GST and taxable value to the supplier. Simple है। रेसिपिएंट जीएसटी के साथ साथ टैक्सेबल वैल्यू सप्लायर को पे करेगा और सप्लायर किसको पे करेगा जीएसटी का अमाउंट? गवर्नमेंट को। This is what we call forward charge. Normal कि आगे की तरफ जा रहा है बर्डन, ठीक है। आप क्या समझ रहे हो, सप्लायर रेसिपिएंट है, रेसिपिएंट ने सप्लायर को दे दिया और रेसिपिएंट ने गवर्नमेंट को दे दिया। This is what we call forward charge. अब इसी का बिल्कुल उल्टा, बिल्कुल इसका उल्टा पकड़ लो, कैसे? Reverse charge. Reverse charge में क्या होता है, recipient will pay only taxable value to the supplier, सिर्फ टैक्सेबल वैल्यू पे करेगा ये, इसको सिर्फ टैक्सेबल वैल्यू देगा। यहाँ पे टैक्सेबल वैल्यू के साथ साथ जीएसटी भी देगा, लेकिन यहाँ पे सिर्फ टैक्सेबल वैल्यू देगा। रेसिपिएंट क्या करेगा यहाँ पे, recipient will pay taxable value to supplier, sorry supplier and GST to the government. कोई डाउट है बेटा इसमें? कॉन्सेप्ट समझिए सिर्फ। फॉरवर्ड चार्ज में क्या हो रहा है, रेसिपिएंट जीएसटी और टैक्सेबल वैल्यू सप्लायर को दे रहा है और सप्लायर जीएसटी का अमाउंट गवर्नमेंट को दे रहा है। रिवर्स चार्ज में क्या हो रहा है, सप्लायर सर्विसेज दे रहा है, रेसिपिएंट उसको टैक्सेबल वैल्यू जो भी उसका बिल अमाउंट है वो पे कर रहा है, ठीक है। और रेसिपिएंट क्या कर रहा है, टैक्सेबल वैल्यू पे कर रहा है सप्लायर को और जीएसटी किसको पे कर रहा है, गवर्नमेंट को। तो फर्क क्या हो रहा है दोनों में, फॉरवर्ड चार्ज में रिवर्स चार्ज में? जो जीएसटी का पेमेंट है वो कौन कर रहा है? अल्टीमेटली जो क्रक्स निकला वो ये निकला कि सर जो जीएसटी का अमाउंट है वो कौन गवर्नमेंट को पे कर रहा है, उससे ये फर्क पड़ रहा है कि क्या कौन सा फॉरवर्ड चार्ज है कौन सा रिवर्स चार्ज है। बेटा क्या ये वीडियो सबके साथ लैग हो रही है, किसी एक बच्चे के साथ हो रही है? क्लियर भी नहीं है क्या? वीडियो क्लियर नहीं है क्या बेटा? वीडियो ब्लर हो गई सर। बेटा एक बार नेट देखोगे क्योंकि यहाँ से कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही है, मैं देख रहा हूँ फंस रही है सर। हम्म, ठीक है बेटा, दो मिनट, एक मिनट देना। अभी बताना कि अभी भी सेम प्रॉब्लम आ रही है बेटा? क्या अभी भी सेम प्रॉब्लम आ रही है बेटा? बेटा आवाज आ रही है अभी? क्वालिटी सही नहीं है। अभी ठीक है बेटा? ठीक है। सो, हम वही डिस्कस कर रहे थे कि फॉरवर्ड चार्ज में और रिवर्स चार्ज में फर्क क्या है। फर्क यही है बेटा कि जो जीएसटी का अमाउंट है वो कौन गवर्नमेंट को दे रहा है। अगर सप्लायर दे रहा है मेरा फॉरवर्ड चार्ज है, और अगर रेसिपिएंट दे रहा है तो मेरा reverse charge. Now the problem is how you will identify कि कब पेमेंट किसको करना है, समझ रहे हो कि कब सप्लायर रेसिपिएंट सप्लायर को देगा, सप्लायर पे करेगा, और कब रेसिपिएंट खुद ही पे करेगा। तो there are 16 set of services which government has notified as a reverse charge. अगर वो सर्विसेज डिलीवर हो रही हैं via supplier to recipient, then this is presumed the liability of making the GST payment is on the recipient but not on the supplier. तो हम आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ गया बेटा कि कॉन्सेप्ट क्या है। हम पहले भी इसको डिस्कस कर चुके हैं हमारे रजिस्ट्रेशन के चैप्टर में। मैंने फिर से आपको समझाया कि रिवर्स चार्ज क्या होता है। तो अगर इसमें कोई डाउट है मुझे बता दीजिए, वरना हम अपनी सर्विसेज की तरफ चलते हैं कि हमारी कौन सी वो सर्विसेज हैं जहां पर हमारा, अ, वो सोलह सर्विसेज लिखी हुई है।
कोई डाउट है बेटा बता दीजिए। एनी डाउट? क्लियर नहीं है बेटा डाउट बेटा एक काम, मैं क्लास को ना रिकॉर्ड कर रहा हूं तो मैं आपको रिकॉर्डेड सेक्शन इसके प्रोवाइड करवा दूंगा। अगर कुछ भी प्रॉब्लम हो रही है बेटा तो मैं क्लास को रिकॉर्ड कर रहा हूं, क्लास रिकॉर्डेड आपको मिल जाएगी, ठीक है बेटा। सो डोंट वरी, अगर आपका कोई भी पॉइंट मिस हो रहा है तो don't worry about it, class record भी हो रही है, आपको रिकॉर्डेड रिकॉर्डेड क्लास भी मिल जाएगी विद प्रॉपर क्वालिटी, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी उसमें, ठीक है बेटा। तो ये जो हमारा है, ये मैंने आपको स्टार्टिंग में समझाया कि क्या हमारा फॉरवर्ड चार्ज है और क्या हमारा रिवर्स चार्ज है बेटा, ठीक है। ये सिर्फ डेफिनेशन है कि क्या हमारा फॉरवर्ड चार्ज है और क्या हमारा रिवर्स चार्ज है, ठीक है। आप पढ़ेंगे इसका मतलब वही निकलेगा जो मैंने पीछे स्लाइड में आपको बताया हुआ है। This is for your understanding how what to be written in the exam. जैसे हम पढ़ते हैं एक बार, in normal course GST is payable by taxable person. Taxable person मतलब, एक second, GST is payable by, so taxable person कौन होगा यहाँ पे? सप्लायर रेसिपिएंट, पहले मुझे बताओ, सप्लायर या रेसिपिएंट? तो वो है मेरा supplier. Who is supplying goods and or services. Taxable person means a person who is registered or liable to be registered under section 22-24 of the GST Act. This onus of payment of tax on the supplier of goods and or services is called as a forward charge mechanism, FCM. It may be noted that it is a default charge mechanism. ध्यान से देख लीजिए बेटा, एक वर्ड क्या हो गया आपके पास FCM, और एक क्या हो गया डिफॉल्ट चार्ज मैकेनिज्म, ठीक है। एग्जामिनर आपको इन शब्दों से परेशान कर सकता है। कौन से शब्द वो बोल दे, explain deferred charge mechanism, what do you understand by deferred charge mechanism, sorry default charge mechanism, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए डिफॉल्ट और फॉरवर्ड दोनों सेम हैं, ठीक है।
Therefore unless otherwise stated FCM is applicable. अगर कुछ नहीं लिखा गया है तो फॉरवर्ड चार्ज ही एप्लीकेबल होता है कि सप्लायर, रेसिपिएंट सप्लायर को टैक्स पे करेगा और सप्लायर आगे पे करेगा। रिवर्स चार्ज में क्या होता है बेटा? GST is payable by person who is recipient of the goods और सर्विसेज और बोथ। रिवर्स चार्ज में क्या होता है? रेसिपिएंट की लाइबिलिटी होती है टैक्स पे करने की। The collection mechanism when recipient of supplier is made liable to pay tax is called reverse charge mechanism. ठीक है, सिंपल सी बेटा हमने यही चीज आगे पढ़ी हुई है। ठीक है, the reverse charge means the liability to pay tax by the recipient of supplier of goods and services both instead of supplier of such goods services both under section 9394 of the act. मतलब सेक्शन बेटा मत याद रखना, मैंने आपको कई बार बोला है, आप कॉन्सेप्ट समझिए, आप इसको अपनी लैंग्वेज में भी लिखेंगे आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे। ठीक है, कॉन्सेप्ट समझ में आ गया। अब हम अपनी सर्विसेज पे चलते हैं। समझ सकते हैं आप इसको, इससे अच्छे तरीके से मैं आपको <laughs> नहीं समझा सकता। ठीक, जो मैंने आपको लिए स्लाइड बनाई है आप समझिए, यही सारी चीजें हमने स्टार्टिंग में डिस्कस करी थी, तो ये आपको हेल्प करेंगी बेटा चीजें। Forward charge, reverse charge, government यहाँ पर है, गवर्नमेंट यहाँ पर है। तेईस हजार छह सौ रुपये मिले, किसने दिए? रेसिपिएंट ने सप्लायर को। छत्तीस सौ रुपये का टैक्स था, वो छत्तीस सौ रुपये टैक्स किसने पे किया? सप्लायर ने। किसको? गवर्नमेंट को। क्लियर। बीस हजार रुपये की सर्विस थी, बीस हजार रुपये के ऊपर अट्ठारह परसेंट निकालोगे बेटा तो आता है छत्तीस सौ। ठीक है, छत्तीस सौ आता है। छत्तीस सौ रुपये टोटल, बीस हजार प्लस छत्तीस सौ रेसिपिएंट ने किसको दिए? सप्लायर को, और सप्लायर ने बीस हजार रुपये अपने पास रख लिए, यहाँ पे रख लिए, और छत्तीस सौ रुपये उसने गवर्नमेंट को पे कर दिए। ठीक है बेटा, रिवर्स चार्ज में देख लीजिए सब कुछ सेम रहेगा, लेकिन रेसिपिएंट सप्लायर को सिर्फ बीस हजार ही देगा और छत्तीस सौ रुपये वो डायरेक्टली गवर्नमेंट को पे कर देगा। बेटा ये क्लियर है? I guess diagram से आपको बहुत क्लियर हो जाएगा कि आपका फॉरवर्ड चार्ज क्या है, रिवर्स चार्ज क्या है। I guess इस, अब इसके बाद आपको कोई डाउट नहीं होना चाहिए। बताइए बेटा, कोई डाउट है? बताइए बेटा, कोई डाउट है इसमें?
ठीक है बेटा, अब हम चलते हैं आगे की तरफ। तो अब बेटा हम शुरू करते हैं हमारी मेन महाभारत जो कहती है कि रिवर्स चार्ज की के अंदर वो 16 सर्विसेज कौन-कौन सी हैं। ठीक है बेटा, हम्म, बिल्कुल सही बेटा। अब हम स्टार्ट करते हैं कि हमारा रिवर्स चार्ज के अंदर वो 16 सर्विसेज कौन-कौन सी हैं जो हमारी रिवर्स चार्ज में कवर होती हैं। ठीक है, आइए देखते हैं। हम इस सर्विस के बारे में हल्का सा पास्ट में देख चुके हैं। इस सर्विस के बारे में हम एक तो लीगल के बारे में देख चुके थे बेटा, और एक जीटीए के बारे में। जीटीए वो गेम वाली नहीं बेटा, ये जीटीए अलग है, इसको हम बोलते हैं गुड्स ट्रांसपोर्ट एजेंसी। ठीक है, गुड्स ट्रांसपोर्ट एजेंसी। अब ध्यान से पढ़िए कि नॉमेनक्लेचर क्या है, पहले सप्लायर कौन है उसमें और रेसिपिएंट उसमें कौन है। ये देखिए सबसे पहले, सबसे पहले क्या कहता है कि category of supply of services, वो सर्विस कौन सी है जो RCM में कवर होती है, पहली चीज। उस सर्विस में who is the supplier and who is the recipient here, who is the supplier and who is the recipient. ठीक है बेटा, तो सबसे पहले हम सर्विस देखते हैं क्या लिखा हुआ है, गुड्स ट्रांसपोर्ट एजेंसी इन, बेटा स्क्रीन पे जो लिखा हुआ विजिबल है, in respect of transport of goods by road. Oh my god, क्या बोला इसने, ध्यान से समझिए बेटा। इसने बोला है goods transport agency in respect of transport of goods by road, सिर्फ रोड से जो गुड्स जाएँगे। बेटा आप रिकॉर्डेड देखना प्लीज, ठीक है, आप रिकॉर्डेड देख लेना, ठीक है। तो जो सामान मेरा रोड के थ्रू जाएगा, रोड के थ्रू, वो कवर होगा यहां पे। अब अगर मैं बोलूं कि क्या इसमें रेलवे भी कवर होगा क्योंकि वो भी तो रोड से जा रहा है, नहीं बेटा, गलत जा रहे हो आप। रेल में उसका ट्रैक अलग होता है, वो रोड से नहीं जाता, पहली चीज, ठीक है। ट्रेन रोड पे नहीं चलती, पटरियों पे चलती है, पहली चीज। क्या आसमान से जो सामान जा रहा है वो भी कवर होगा? नहीं बेटा, क्योंकि इसने क्या लिखा हुआ है, रोड लिखा हुआ है इसने, रोड, ठीक है। तो ये हमारा जीटीए जो हो गया, जो रोड से जा रहा है वो सामान, वो सर्विस कवर होती है। इसका एग्जांपल देखते हैं। मुझे कुछ सामान दिल्ली से मुंबई भिजवाना है, मैं जीएसटी में रजिस्टर्ड पर्सन हूं, मुझे सपोज करते हैं ये टीवी जो है मुंबई भिजवाना है। मैं किसी एक ट्रांसपोर्ट वाले को कांटेक्ट करूंगा कि सर मुझे मेरा ये टीवी, ये स्क्रीन जो है मेरी मुंबई शिफ्ट करवानी है। बोलेंगे बिल्कुल सर हम कर देंगे। बिल आएगा सर आपका पचास हजार रुपए। मैं सप्लायर कौन है? गुड्स ट्रांसपोर्ट की जो एजेंसी है वो सप्लायर है। रेसिपिएंट कौन है? मैं हूं, मैं हूं ना, तो मैं क्या करूंगा, पचास हजार रुपए उसको दे दूंगा और पचास हजार रुपए के ऊपर अट्ठारह परसेंट के हिसाब से जो जीएसटी बनेगा, अठारह पंजे नब्बे मतलब नौ हजार रुपए, वो मैं सरकार को दे दूंगा। कॉन्सेप्ट क्लियर है? कॉन्सेप्ट क्लियर है बेटा? ये हमारी है गुड्स ट्रांसपोर्ट एजेंसी की पहली सर्विस। तो आपको सर्विस का ध्यान रखना है और वो सामान जा कैसे रहा है वो ध्यान रखना है। पहली सर्विस मेरी हो गई जीटीए वाया रोड, ठीक है, जीटीए वाया रोड। अगली सर्विस हम देखते हैं। अगली सर्विस हमारी जो है उसको भी हम पास्ट में अच्छे से कर चुके हैं, जो है मेरी लीगल सर्विसेज। वो है मेरी लीगल सर्विसेज, ठीक है। नहीं बेटा, कुरियर सर्विसेज में, लेकिन आप ध्यान से देखिए आप कि कुरियर आप करवा रहे हो किसी का, सपोज करते हैं डीटीडीसी वाले से, तो आपके पास तो जीएसटी नंबर है ही नहीं, तो वो कॉन्सेप्ट ही नहीं आएगा, है ना। आपके ऊपर, आपके पास तो जीएसटी नंबर है ही नहीं ना, तो आप उसमें फॉलो ही नहीं करोगे। अब अगर बात आती है कि मेरे पास, अगर मैं हूं, मैं सपोज मैं तो मेरे पास जीएसटी नंबर है और मैं कुछ सामान भिजवा रहा हूं, तो उस सिनेरियो में अगर वो रोड से जा रहा है तो क्या कुरियर सामान क्या है उस पर डिपेंड करेगा, सामान क्या है उस पर डिपेंड करेगा बेटा, ठीक है। लीगल सर्विसेज क्या कहता है? Services provided by an individual advocate, ध्यान से पढ़ना, individual advocate including a senior advocate और firm of advocates by way of legal services directly और इनडायरेक्टली। कि अगर लीगल सर्विसेज दी जा रही है इंडिविजुअल लॉयर, सीनियर एडवोकेट, कोई लीगल फर्म है उसके थ्रू डायरेक्टली और इनडायरेक्टली, तो इसमें भी RCM लगेगा।
<coughs> हम्म सप्लायर कौन है बेटा? यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है, इंडिविजुअल एडवोकेट, सीनियर एडवोकेट और फर्म ऑफ एडवोकेट। और रेसिपिएंट कौन होगा? कोई भी रजिस्टर्ड पर्सन जो टैक्सेबल टेरिटरी में आता है। अब टैक्सेबल टेरिटरी क्या होती है? टैक्सेबल टेरिटरी क्या होती है? जम्मू कश्मीर से लेकर के कन्याकुमारी तक, अहमदाबाद में क्या इधर जामनगर से लेकर के असम तक, पूरा एरिया मेरा टैक्सेबल टेरिटरी है। अब बच्चे बोलेंगे कि सर आपने सब कुछ कवर कर लिया, लक्षद्वीप को तो कवर ही नहीं किया, अंडमान को तो कवर ही नहीं किया, क्या वो हमारे देश, हमारी टैक्सेबल टेरिटरी नहीं है? बिल्कुल है बेटा। ये वो लैंड मैंने बताया जो डायरेक्टली कनेक्टेड है विदाउट एनी डिस्टर्बेंस। लक्षद्वीप के लिए पानी का आ जाता है बीच में और अंडमान के लिए भी पानी है, लेकिन वो भी हमारी ही टैक्सेबल टेरिटरी है, वो भी हमारी ही टैक्सेबल टेरिटरी है। तो concept will remain same. Taxable territory में कोई भी बिजनेस अगर एंटिटी लोकेटेड है, वो लीगल सर्विसेज ले रही है इन लोगों से, तो रिवर्स चार्ज में इसको टैक्स पे करना पड़ेगा। और ये सप्लायर है, ये रेसिपिएंट है। ठीक है बेटा, ये सप्लायर है और ये रेसिपिएंट है। हमारी GTA services via road, legal services normal scenario में। अगली सर्विस हम देखते हैं, services of an arbitral tribunal. Services of an arbitral tribunal. अब इसमें बेटा आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल होता क्या है, पहले आपको वो समझना जरूरी है। ये बेटा एक तरीके का कोर्ट होता है, एक तरीके का नहीं कोर्ट ही होता है। जैसे हम आपको, मैं आपको बताऊं, आपने सुप्रीम कोर्ट के बारे में सुना होगा, आपने हाई कोर्ट के बारे में सुना होगा। तो अगर कोई प्रॉब्लम है किसी को तो क्या सीधा वो सुप्रीम कोर्ट के पास चला जाएगा या हाई कोर्ट के पास चला जाएगा? नहीं, ऐसे नहीं होता बेटा। सबसे पहले जाता है वो सेशंस कोर्ट में, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में जाता है, उसके बाद वो मैटर हाई कोर्ट में जाता है। लेकिन अगर मैं बात करूं जीएसटी की या फिर इनकम टैक्स की, जीएसटी एंड इनकम टैक्स, यहाँ पे क्या होता है पहले बेटा सीआईटी होता है, सीआईटी लेवल पे, और उसके बाद फिर हम ट्रिब्यूनल लेवल पे जाते हैं। तो ये बात कर रहा है ट्रिब्यूनल की यहाँ पे। तो अगर कोई भी बिजनेस एंटिटी जो है वो इनकी सर्विसेज ले रही है तो यहाँ पे भी सेम सिनेरियो एप्लीकेबल होगा, जीएसटी इनको देना पड़ेगा। ठीक है, स्पॉन्सरशिप सर्विसेज, एनी पर्सन हो सकता है यहाँ पे, और यहाँ पे क्या कहता है, एनीबडी कॉर्पोरेट और, और partnership firm located in the taxable territory. अब स्पॉन्सरशिप सर्विसेज क्या होती हैं बेटा? स्पॉन्सरशिप सर्विसेज होती हैं, आप सब सारे बच्चे कॉलेजेस में हैं तो कॉलेजेस में बेटा क्या होता है, फेस्ट होता होगा आप लोगों के, हुआ भी होगा पास्ट में, लास्ट ईयर उससे लास्ट ईयर। तो वहाँ पे आपने देखा होगा कई सारे लोग अपना ब्रांड लेकर के आते हैं दिखाने के लिए कि देखो सर हम ये बेचते हैं, या फिर हम ये खरीदते हैं, या फिर हम ये करते हैं, हमने ये किया हुआ है, एक्स वाई जेड। क्योंकि वो क्या होता है बेटा, फेस्ट करने के लिए कुछ पैसा चाहिए होता है, पूरा ऑर्गेनाइजेशन एंड एवरीथिंग। वो पैसा कहाँ से आता है? वो पैसा देते हैं स्पॉन्सर्स। वो कौन होते हैं? जैसे मैं एग्जांपल देता हूँ, श्री राम कॉलेज ऑफ कॉमर्स में एक फेस्ट हो रहा है, उन लोगों ने हमें अप्रोच किया था, मैं आपको लाइव, ये लाइव एग्जांपल है ये, उन लोगों ने हमें अप्रोच किया था कि आप हमारे इंस्टीट्यूट, हमारे कॉलेज में आकर के अपने, अ, हमें स्पॉन्सर करिए आप। तो उसका एक एक्स अमाउंट था, वो मैं बताना नहीं चाहता। अ, तो वो एक्स अमाउंट जो होता है, तो इस केस में क्या होगा बेटा, वो पैसा हम उन उस कॉलेज को दे देंगे, ठीक है, और वो उस पैसे को अपने उस <coughs> फेस्ट के ऑर्गेनाइजेशन के लिए इस्तेमाल करेंगे। अब बात ये आती है, इसमें जीएसटी कौन देगा? कॉलेज बोलेगा हम तो, हमारे पे तो जीएसटी एप्लीकेबल ही नहीं है, क्योंकि हम तो एजुकेशनल इंस्टीट्यूट हैं। मैं बोलूँगा कि मैं तो सप्लायर हूँ, वो बोलेगा मैं सप्लायर हूँ। तो गवर्नमेंट ने बोला नहीं नहीं, यहाँ पे सप्लायर जो है वो कॉलेज है, रेसिपिएंट आप हो, ठीक है। तो अगर आप किसी चीज को स्पॉन्सर कर रहे हो तो जीएसटी आपको देना पड़ेगा। जैसे मैं एग्जांपल बताऊं, अगर मुझे एवरेस्ट पे जाना है, माउंट एवरेस्ट पे जाना है, तो मैं कौन हुआ? मैं तो हो गया एनी पर्सन, और मैं कौन हूँ? सप्लायर। मैं वहां पे जाकर के माउंटेन ड्यू का झंडा गाड़ूंगा, तो मैं उनकी पब्लिसिटी कर रहा हूं, है ना। तो सिनेरियो में क्या होगा, रेसिपिएंट कौन हुआ? माउंटेन ड्यू, और सप्लायर कौन हुआ? मैं। तो अगर माउंटेन ड्यू का 50 लाख रुपए का खर्चा इसमें आ रहा है, तो 50 लाख रुपए के ऊपर 18% के हिसाब से माउंटेन ड्यू जो सप्लायर रेसिपिएंट ऑफ सर्विसेज है वो गवर्नमेंट को जीएसटी पे कर देगा। कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया बेटा स्पॉन्सरशिप सर्विसेज का। अगला पढ़ते हैं, services received from government, services received from government excluding, इन सबको छोड़ के। तो अगर गवर्नमेंट से कोई सर्विसेज रिसीव हो रही है, गवर्नमेंट से कोई सर्विसेज रिसीव हो रही है, सप्लायर कौन है? Central government, state government, union territory और लोकल अथॉरिटी। रेसिपिएंट कौन है? Any business entity located in taxable territory. अब आपने कोई सर्विस गवर्नमेंट से रिसीव करी है, गवर्नमेंट से, गवर्नमेंट में कौन है? सीजी, एसजी, यूटी, एलए।
Central government, state government, union territory और लोकल अथॉरिटी, ये सप्लायर ऑफ सर्विसेज हो गए, और मैं हो गया बिजनेस पर्सन। तो अगर उन लोगों ने मुझे सर्विस दी है तो मुझे जीएसटी पे करना है, क्योंकि गवर्नमेंट बोलेगी मैं जीएसटी तुमसे कलेक्ट करके खुद ही अपनी जेब में रख लूंगी, नहीं तुम खुद ही पे करो, हम देखेंगे, ठीक है। और इन्होंने बोला कि इन सर्विसेज को आप हटा दो इसमें से, renting of immovable property, services by the department of post, services in relation to an aircraft और वेसल और inside outside the, uh, precincts of a port और एन एयरपोर्ट, और ट्रांसपोर्ट ऑफ गुड्स और पैसेंजर्स, इन सर्विसेज को आप हटा सकते हैं। हटा सकते हैं मतलब हटाई जाएंगी, हटा सकते हैं क्या मतलब अलग हो जाता है, ये सर्विसेज कवर नहीं होंगी आपकी, ठीक है बेटा। हम्म, ठीक है बेटा। हम्म, कोई डाउट है बेटा इसमें? हम्म, आगे चले। हम्म, ये आप छोड़ दो बेटा, ये हम्म, सर्विसेज बाय डायरेक्टर। अब डायरेक्टर कौन होता है? कंपनी में बेटा जैसे पार्टनरशिप फर्म बनाने के लिए दो लोगों की जरूरत पड़ती है मिनिमम, या एलएलपी बनाने के लिए दो लोगों की जरूरत पड़ती है। सिमिलरली प्राइवेट लिमिटेड या पब्लिक लिमिटेड कंपनी को बनाने के लिए भी दो लोगों की जरूरत पड़ती है, जो लोग हमारे डायरेक्टर बनते हैं, जो लोग हमारे डायरेक्टर बनते हैं। बेटा एक मिनट देना। हाँ जी बेटा, सो कंपनी बनाने के लिए दो लोगों की जरूरत पड़ती है, तो जो डायरेक्ट कंपनी में दो लोग होते हैं उनको हम डायरेक्टर बोलते हैं। उनको हम क्या बोलते हैं? उनको हम बोलते हैं डायरेक्टर।
हाँ जी बेटा। सो, कंपनी में जो दो लोग होते हैं उनको हम बोलते हैं डायरेक्टर, उनको हम क्या बोलते हैं? डायरेक्टर बोलते हैं, ठीक है। तो अब वो डायरेक्टर अगर अपनी सर्विसेज दे रहे हैं किसी कंपनी को, अगर वो अपनी सर्विसेज दे रहे हैं किसी कंपनी को, बट वो उस कंपनी से सैलरी नहीं ले रहे हैं, ध्यान रखना बेटा, सैलरी नहीं ले रहे हैं, क्योंकि सैलरी पे जीएसटी नहीं लगता है, क्योंकि वो एम्प्लॉय और एम्प्लॉयर के रिलेशनशिप में आ जाता है। Hence that services is basically excluded from the purview of GST. लेकिन अगर कोई डायरेक्टर है और वो अपनी सिर्फ सिटिंग फीस दे रहा है, लाइक आता है बोर्ड मीटिंग में बैठता है और अपने पैसे लेके चला जाता है, तो उस सिनेरियो में उसको कंपनी जो है हमारी जो सर्विस ले रही है उसको जीएसटी देना पड़ेगा। तो सप्लायर कौन हो गया मेरा? सप्लायर हो गया डायरेक्टर, और रेसिपिएंट कौन हो गया मेरा? जो हो गई कंपनी। कंपनी कह लो, बॉडी कॉर्पोरेट कह लो, या कह लो मेरी पार्टनरशिप फर्म। तो सिंपल सी कहानी है, डायरेक्टर ने सर्विस दी किसी अपनी, जिस कंपनी में वो डायरेक्टर है, लेकिन सिटिंग फीस के नाम पे उसने पैसा लिया है, उस सिटिंग फीस पे जो मेरी बॉडी कॉर्पोरेट है, जो कंपनी है, वो रिवर्स चार्ज में जीएसटी पे करेगी किसको? गवर्नमेंट को। क्लियर है बेटा? ठीक है, नई सर्विस देखते हैं हम। नई सर्विस है हमारी इंश्योरेंस एजेंट सर्विसेज। हम्म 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 हाँ ठीक। हम्म हम्म। नई सर्विस है बेटा हमारी insurance agent services. Insurance agent service हमारी क्या होती है? जैसे मैं बात करूं अगर, जैसे एलआईसी के एजेंट, एलआईसी के एजेंट, आपने कई जगह बोर्ड वगैरह देखा होगा, या फिर आपके आस पड़ोस में भी लोग होंगे जो एलआईसी के एजेंट हैं और वो एलआईसी की की पॉलिसी जो है बेचते हैं, ठीक है। अब उसमें होता क्या है बेटा कि आप अगर जैसे सपोज आप, मैं मैं एक एलआईसी का एजेंट हूँ, मैंने एक पॉलिसी बेची किसी को एलआईसी की, तो एलआईसी उस पर मुझे कमीशन देता है, ठीक है। जैसे मान लो एक लाख रुपए की पॉलिसी थी और उस एक लाख के ऊपर एलआईसी ने मुझे दस परसेंट कमीशन दिया, मान लो नंबर कुछ भी होगा, I don't know क्या एग्जैक्ट नंबर है, मान लो दस परसेंट का कमीशन मुझे मिला, तो वो कितना हो गया बेटा? Ten thousand rupees.
ये मेरा कमीशन हो गया, ठीक है। अब जो कमीशन पे जीएसटी होगा वो कौन पे करेगा? जो उस बिजनेस को कैरी कर रहा है, मतलब एलआईसी। एलआईसी Reverse charge में उसके ऊपर जीएसटी पे करती है, ठीक है। क्लियर है बेटा? तो पहली सर्विस जीटीए, दूसरी सर्विस लीगल, तीसरी सर्विस मेरी क्या थी? सॉरी, हम्म, पहली थी मेरी लीगल, पहली थी जीटीए, दूसरी थी लीगल, तीसरी मेरी आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल, चौथी मेरी स्पॉन्सर सर्विसेज, पांचवी है मेरी सर्विसेज रिसीव फ्रॉम गवर्नमेंट, छठी सर्विसेज है मेरी डायरेक्टर फीस, सातवीं मेरी इंश्योरेंस एजेंट सर्विसेज, आठवीं रिकवरी एजेंट सर्विस। ये कौन होते हैं बेटा? अगर किसी ने लोन लिया है, किसी ने लोन लिया है, वो लोन बैंक से लिया है, अब वो लोन बैंक वाले नहीं निकलवा पा रहे हैं, मैं गया, मैंने बोला सर आपका लोन मैं निकलवा दूंगा, बैंक ने कहा ठीक है, अगर आप मेरा लोन निकलवा देंगे वहां से तो मैं आपको कमीशन दूंगा दो टका, जो भी परसेंटेज करो, मतलब ऐसा कुछ नहीं, परसेंटेज कुछ भी हो, जो उनका उनके बीच का परसेंटेज होगा। तो मान लो दो टके का परसेंटेज मिल गया उनको, एक करोड़ का लोन था, दो परसेंट दो लाख रुपए हो गया, ठीक है। तो दो लाख रुपए के ऊपर बैंक जो होगा या एनबीएफसी जो होगी या जिसका वो लोन होगा वो दो लाख रुपए के ऊपर जीएसटी पे करेगा गवर्नमेंट को, और एजेंट को अपना पैसा मिल जाएगा। तो सप्लायर कौन हो गया? एजेंट, और ये कौन हो गया? Service recipient, banking services, banking company, financial institution, non banking financial company located in the taxable territory, ठीक है। क्लियर है बेटा? नहीं, अब हमारी अगली सर्विस कौन सी है? Which is called supply of a services by music composer, music composer, photographer, artist और the like by the way transfer और permitting the use और enjoyment of a copyright. आप इसको ध्यान रखिए, कंपोजर, फोटोग्राफर, आर्टिस्ट और the like by way of transfer, कि जो मेरे कंपोजर हैं, जो मेरे फोटोग्राफर हैं, ये अगर सर्विसेज दे रहे हैं किसको? म्यूजिक, किसको दे रहे हैं? म्यूजिक कंपनी को, प्रोड्यूसर को, located in the like located, located in the taxable territory, ठीक है। तो अगर कोई कंपोजर है, कोई फोटोग्राफर है, कोई आर्टिस्ट है, वो अपनी सर्विसेज दे रहा है किसको? इन लोगों को, तो ये सप्लायर हो गए, ये रेसिपिएंट हो गए, ऑफ कोर्स इनको जीएसटी पे करना है। मान लो मैं एक म्यूजिक कंपोजर हूं, मैं फ्रीलांसर में काम करता हूं, ठीक है। मान लो मैं फोटोग्राफर हूं, मैं फ्रीलांसिंग में काम करता हूं, तो मेरे पास एक ग्रुप आया कि सर हमारी फोटोग्राफी कर दीजिए। अब मैंने कहा बिल्कुल सर कर देंगे हम। मैंने कहा सर हम दो लाख रुपए लेंगे। उन्होंने कहा ठीक है सर हम दे देंगे। मैंने पूछा सर जीएसटी? उन्होंने बोला सर आप डोंट, आप you don't worry, GST हम पे करेंगे, हम गवर्नमेंट को दे देंगे, आप चिंता मत करो। मैंने कहा ठीक है बिल्कुल I am okay, क्योंकि मेरी सर्विस मेरे केस में जीएसटी एप्लीकेबल ही नहीं होता। ठीक है बेटा, क्लियर है? ये हो गई हमारी नौवीं सर्विस। दसवीं सर्विस हमारी क्या कहती है? Supply of services by the members of overseeing committee to RBI. अगर मैं बेटा इसको बोलूं तो ये सिमिलर मेरा सर्विस कहता है डायरेक्टर वाला, ये डायरेक्टर वाला सर्विस है मेरा, लेकिन ये स्पेसिफिक आरबीआई के लिए है तो इसको अलग से डाला गया कि कोई भी जो मेरे मेंबर्स हैं, जो भी मेरे मेंबर्स हैं किसके, ओवरसीइंग कमिटी के, तो आरबीआई ने कमिटी बना रखी है बेटा, आरबीआई ने कमिटी बना रखी है which is called overseeing committee, ठीक है। तो उसके अंदर कुछ मेंबर्स जो हैं वो अपना व्यू पॉइंट देते हैं कि सारे on the basis of all the market conditions everything, मतलब सारी चीज इवैल्यूएट करके वो आरबीआई को बताते हैं कि क्या सही क्या गलत, क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। तो उसके जो मेंबर्स हैं ना, वो मेंबर्स आपके सप्लायर बन जाएँगे और आपका रेसिपिएंट कौन बन जाएगा, आरबीआई। तो उस सर्विस के केस में क्या होता है, आरबीआई जीएसटी पे करता है जीएसटी डिपार्टमेंट को। ठीक है बेटा, नई service, services supplied by individual DSA, direct selling agents, other than a body corporate, partnership, limited liability partnership firm to bank और एनबीएफसी। क्या कह रहा है? कह रहा है कि सर्विस जो दी जा रही है डीएसए के थ्रू। अब डीएसए कौन होते हैं बेटा? डीएसए बेटा <laughs> एजेंट्स होते हैं बैंक्स के, बैंक्स के एजेंट्स होते हैं जो बैंक के लिए बिजनेस लेकर के आते हैं और बैंक इनको फिर कमीशन देता है। जैसे अब इनको बैंक में जॉब तो नहीं दे रही है बैंक वाला, ठीक है, लेकिन मैंने कहा देखो यार मैं बैंक में जॉब नहीं करना चाहता, लेकिन मैं आपके लिए काम करना चाहता हूँ। मेरे पास कई सारे ऐसे लोग हैं जो बैंक से लोन लेना चाहते हैं, उनका सारा डॉक्यूमेंटेशन सब कुछ सही है, लेकिन वो बैंक के पास नहीं जाना चाहते, वो मुझे जानते, मेरे थ्रू आएँगे। बैंक ने कहा बिल्कुल सही, आप उनको हमें, आप डेटा सारा इकट्ठा करिए, हमें दीजिए, हम उनको लोन देंगे और बीच में आपको कमीशन भी देंगे। उनको बोलते हैं डीएसए, डायरेक्ट सेलिंग एजेंट्स। जब आपके पास अगर I don't know आपके पास फ़ोन आता ही नहीं आता, मेरे पास तो बेटा दिन भर फ़ोन आता रहता है कि सर हम एच डी एफ सी के बैंक, एच डी एफ सी के बिहाफ पे बोल रहे हैं, हम आर बी आई, हाँ सॉरी, हम एस बी आई के बिहाफ पे बोल रहे हैं, हम एक्सिस बैंक के बिहाफ पे बोल रहे हैं, हम आप, आपको लोन लेना है कुछ, आपको ओवरड्राफ्ट लेना है, ये सब कोई कॉल्स आती रहती है बेटा, ठीक है।
तो क्या कहता है कि अगर ऐसे कोई लोग हैं लेकिन वो लोग बॉडी कॉर्पोरेट नहीं होने चाहिए, एलएलपी नहीं होने चाहिए और एनबीएफसी नहीं होने चाहिए, ठीक है। तो क्या हो गया, इंडिविजुअल जो डीएसए होते हैं other than body corporate, partnership और एलएलपी, इन लोगों को छोड़ के जो इंडिविजुअल काम कर रहे हैं उनकी बात करी गई है। तो अगर जैसे मैं इंडिविजुअल हूँ, मैं सर्विसेज दे रहा हूँ बैंक को, मैं बोला मेरे, मेरे पास चार लोग ऐसे हैं जिनको लोन चाहिए, जिनको लोन चाहिए, तो मैं इंडिविजुअल हो गया, ना मैं एलएलपी हूँ, ना मैं पार्टनरशिप हूँ, ना मैं बॉडी कॉर्पोरेट हूँ। मैं उन चार लोगों को जो लोन दिलवाऊंगा, सपोज करते हो दस लाख रुपए का लोन चारों लोगों का, ढाई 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 लाख रुपए का, तो दस लाख रुपए के बाद दो परसेंट मुझे कमीशन मिलेगा, which is called बीस हजार रुपए, ठीक है। ये हमारी हो गई ग्यारहवीं सर्विस। नेक्स्ट सर्विस हमारी होती है बारहवीं, which is called services provided by business facilitator to a banking company. अब बिजनेस फैसिलिटेटर कौन होता है? सिमिलर सा जैसे जो डीएसए की बात कर रही है, की जा रही है, ये बड़े लेवल पे होता है जो बैंकिंग सेक्टर को या एनबीएफसी को बिजनेस प्रोवाइड करवाता है। तो सिंपल सी चीज है, यहाँ पे भी बिजनेस फैसिलिटेटर सप्लायर है, बैंकिंग रेसिपिएंट है, इसको टैक्स पे करना है, ठीक है। आप ये बात बेटा ध्यान रखिए, आपके सिलेबस में ये जो ज़्यादा डेप्थ वाले RCM में वो नहीं आते हैं। लीगल आ गया, जीटीए आ गया, डायरेक्टर फीस आ गया, कभी-कभी बैंकिंग के बारे में भी पूछता है, बट ज़्यादा फ्रीक्वेंट नहीं है। बट फिर भी मैं आपको सारी करवाऊंगा ताकि आपको माइंड में क्लियर रहे कि हाँ ऐसी भी कोई सर्विसेज हैं जो RCM में कवर होती हैं, ठीक है बेटा। मेरी थर्टीन सर्विस है services provided by an agent of business correspondent to business correspondent. क्या कहा गया ये? Services provided by an agent of business correspondent to business correspondent, मतलब कि मैं एक एजेंट था, मैं एक एजेंट हूँ किसी बिजनेस का, ठीक है, किसी बिजनेस के बिहाफ पे, और मैंने किसी को लिए बिजनेस प्रोवाइड, मतलब सप्लाई, समझो कि अगर दुनिया में बेटा कोई भी बिजनेस होता है ना, वो होता है डिमांड एंड सप्लाई के गेम के ऊपर कि किसको कितनी डिमांड है, किसको कितनी सप्लाई है, ठीक है। बैंक के पास सप्लाई है लेकिन डिमांड उतनी नहीं है, तो उसने क्या करा, उसने डीएसए को हायर किया, उसने डीएसए को हायर किया, तो डीएसए ने उसकी डिमांड को मीट किया, ठीक है। इंश्योरेंस के पास सप्लाई है, डिमांड नहीं है, तो डिमांड कौन लेके आ रहा है, एलआईसी एजेंट लेकर के आ रहा है। सिमिलरली अगर मैं यहां पे बात करूं तो कोई बिजनेस, कोई बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट का कोई एजेंट था, वो कुछ बिजनेस लेकर के आया उस बिजनेस के लिए, बिजनेस लेकर के आया, उसका एजेंट बिजनेस लेकर के आया, तो वही चीज़ है बेटा कि सपोज करो मैंने कोई डील करवा दी डीएलएफ की, मैं डीएलएफ का एजेंट हूँ, मैंने डीएलएफ के लिए एक, एक लैंड डील करवा दी, तो मुझे जो कमीशन मिलेगा पाँच करोड़ का, उस पर जीएसटी कौन पे करेगा? डीएलएफ पे करेगा, सिंपल। ठीक है। नेक्स्ट है मेरा सिक्योरिटी सर्विसेज। ये कौन सी है? Services provided by way of supply of security personnel provided to a registered person. बहुत इंपॉर्टेंट है कि बेटा अब क्या होता है कि आप लोगों ने देखा होगा काफी सारी बिल्डिंग्स के बाहर ऑफिस के बाहर सिक्योरिटी गार्ड बैठे रहते हैं, बैंक के बाहर सिक्योरिटी गार्ड बैठे रहते हैं, है ना। तो वो जो बैठे हुए हैं, क्या वो बैंक के एम्प्लॉई हैं? नहीं, वो लोग सिक्योरिटीज कंपनीज के साथ एसोसिएटेड होते हैं, सिक्योरिटी कंपनी के साथ एसोसिएटेड होते हैं। ठीक है। तो अब क्या होता है कि जब वो उनके एसोसिएटेड हैं, वो एम्प्लॉय उनके हैं, लेकिन काम आपके यहाँ पे कर रहे हैं। लेकिन जो बैंक वाला जो है या फिर जो ऑफिस वाला है जो उससे सर्विस ले रहा है किस चीज़ की? सिक्योरिटी की, तो वो किसको पेमेंट कर रहा है? उस कंपनी को। और कंपनी इतने बड़े लार्ज लेवल पे काम नहीं करती है। ठीक है। तो उस सिनेरियो में क्या होता है, उस सिनेरियो में क्या होता है कि जो पेमेंट कंपनी उस सिक्योरिटी कंपनी को दे रही है, पेमेंट उसको करेगी और उसके ऊपर अमाउंट जीएसटी गवर्नमेंट को पे करेगी। तो देखा जाए तो सिक्योरिटी सर्विसेज जो जा रही हैं सप्लायर के थ्रू रेसिपेंट के पास, तो रेसिपेंट पेमेंट करेगा सप्लायर को टैक्सेबल वैल्यू की, और जीएसटी के पेमेंट करेगा गवर्नमेंट को। ठीक है बेटा। मेरी 15 सर्विसेज कहती है services provided by way of renting of a motor vehicle designed to carry passenger where the cost of fuel is included in the considered charge from the service, service recipient provided to a body corporate. क्या कह गया बेटा ये? बहुत बड़ी लाइन कह गया। ये कह गया कि अगर आपने कोई भी गाड़ी किराए पे ली है और आप जो किराया पे कर रहे हो उस किराए के अंदर कॉस्ट ऑफ फ्यूल इंक्लूडेड है, तो वो सर्विस मानी जाएगी RCM के अंदर। देखिए ध्यान से, services provided by way of renting of motor vehicle designed to carry passengers, designed to carry passengers where the cost of fuel is included in the consideration charged, consideration charged from the service recipient provided to a body corporate. अब क्या सिंपल समझ में आया कि मेरे पास कोई गाड़ी है, वो गाड़ी इस तरीके से डिजाइन की गई कि वो उसमें पैसेंजर्स को आ, एक जगह से छोड़ा जाएगा, एक जगह से पिक किया जाएगा, और जो मैं पैसे ले रहा हूं जो मैं पैसे ले रहा हूं उस पैसे के अंदर मेरे कॉस्ट ऑफ फ्यूल मेरी इंक्लूडेड है, कॉस्ट ऑफ फ्यूल मेरी इंक्लूडेड है, लेकिन मेरी जो सर्विसेज हैं वो सिर्फ और सिर्फ बॉडी कॉर्पोरेट के लिए हैं। बॉडी कॉर्पोरेट का मतलब क्या हो गया, या तो प्राइवेट लिमिटेड कंपनी या एलएलपी, दो ही होते हैं, या तो कंपनी या एलएलपी। बॉडी कॉर्पोरेट में यही कवर होते हैं बेटा, ठीक है, और कोई कवर नहीं होता। अगर मैं बोलूँ कि इंडिविजुअल, तो इंडिविजुअल इसमें कवर नहीं होता है बेटा, ठीक है। हम्म, ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं। हाँ, सो इसमें एक चीज है बेटा, any any person other than a body corporate, ध्यान से देना, any person other than body corporate who supplies services to a body corporate and does not issue an invoice charging central tax at the rate of 6%. कहना क्या चाहता है ये? कहना चाहता है कि अगर आप इंडिविजुअल हैं और जो बिल बिल रेज कर रहे हैं उसके ऊपर आपका जीएसटी रेट 12% से कम है तो ही आप इसमें कवर होते हैं। मतलब क्या है, ध्यान से समझना, समझना बेटा, ध्यान से समझना। ये कहना चाहता है कि आप, जैसे मैं हूं इंडिविजुअल, मेरे पास एक बस है, मिनी बस है, उससे मैं, मेरे बस से आ, मैं पचास, एक कंपनी के 50 लोगों को दिल्ली से गुड़गांव छोड़ता हूँ डेली, उनको लेके आता हूँ, ठीक है। मतलब मेरा जो मेरी बस है, ड्राइवर मैंने लगा रखा हुआ है, ठीक है, वो करता है काम। तो इसमें क्या होता है बेटा कि मैं सपोज महीने का आ, कितने लोग हैं, 20 लोग हैं, 20 लोग के हिसाब से 500 रुपये एक आदमी का हो गया, और 500 इंटू बीस इंटू दो इंटू में बाईस, हाँ मैं साढ़े चार लाख रुपए बिल चार्ज करता हूँ महीने का उन लोगों से, ठीक है। अब साढ़े चार लाख रुपए में मैं कौन हूँ, अदर देन बॉडी कॉर्पोरेट हूँ मैं, अदर देन बॉडी कॉर्पोरेट हो गया। मैंने बिल दिया उसको नॉर्मल जीएसटी का, मतलब मैंने जीएसटी लगाया ही नहीं उसके ऊपर, मैंने जीएसटी लगाया ही नहीं, तो RCM कौन पे करेगा? लेकिन अगर मैंने 12% के हिसाब से जीएसटी लगा दिया, 12% के हिसाब से, तो RCM ये नहीं पे करेगा, ये जीएसटी मुझे पे करेगा। अब ये बोलोगे सर यहाँ तो 6% लिखा हुआ है, तो बेटा ध्यान से याद करना मैंने क्या बताया था, ये क्या लिखा हुआ है, सेंट्रल टैक्स, मतलब सीजीएसटी। आपको एसजीएसटी भी तो देना है ना, तो 6 और 6 कितना हो जाएगा, 12%।
हम्म अगर आईजीएसटी हुआ तो पूरा बारह परसेंट हो जाएगा। क्लियर? तो ये हो गया मेरा। <clears throat> अगर मैं रेट लगा रहा हूँ पाँच परसेंट का भी, तो क्या मैं लगा सकता हूँ अगर मैं जीएसटी में फॉल करता हूँ? नहीं। ठीक है जी, RCM इसी को पे करना है। मेरी लास्ट सर्विस क्या कहती है? Services of lending of securities under securities lending scheme 1997 of SEBI as amended. ठीक है। सो बेटा एक कॉन्सेप्ट आया है कि आप अपनी सर्विस जो सिक्योरिटीज है आपके पास, सिक्योरिटी मतलब shares, preference shares, equity shares, उसको आप लेंड कर सकते हैं, मतलब उधारी पे दे सकते हैं, प्लेस करवा सकते हैं। अगर मैंने बैंक को वो लेंड कर दिया है, अगर मैंने वो बैंक को लेंड कर दिया है <clears throat> हम्म तो उस सिनेरियो में इसमें क्या होगा कि सिक्योरिटी मेरी है, मुझे पैसा मिलेगा, लेकिन रिसीवर कौन है? जो उसका बोरोवर है, जो उसका बोरोवर है, और बोरोवर को उस पर जो जीएसटी होगा वो उसको पे करना पड़ेगा बेटा। तो ये हमारी बेटा 16 सर्विसेज हैं, ये हमारी 16 सेट ऑफ सर्विसेज हैं जो जीएसटी में RCM के अंदर कवर होती हैं। ठीक है, आपको मेजरली जो याद रखनी है वो मैं आपको बता देता हूँ। एक आपको ये याद रखनी पड़ सकती है, एक ये, एक ये, एक ये, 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 स्पॉन्सरशिप, लीगल एंड जीटीए, ये आपके एग्जामिनेशन में कई बार पूछी गई हैं, ये आपको याद रखनी है। <clears throat> हाँ बेटा, कल भी लाइव क्लास ही होगी, टाइमिंग मैं आपको बता दूंगा एक बार, बट प्रोबेबली 10 बजे के अराउंड होगी, मतलब थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, बट हाँ 10 बजे के अराउंड मॉर्निंग में। ठीक है बेटा, तो ये हमारा RCM का पूरा चैप्टर खत्म हो जाता है। यही इस, इसके अंदर RCM में यही यही चीजें हमारी हैं। थर्टींथ क्या बेटा? सर्विस, थर्टीन सर्विस कौन सी है मेरी? नहीं बेटा, मतलब कर लो, वैसे करनी तो आपको सारी की सारी ही है, करनी तो आपको सारी ही है। मैं आपको बता दूं जो फ्रीक्वेंटली आपके एग्जाम्स में आई हैं वो आपको मैंने बता दी हैं। ठीक है।
कोई डाउट बेटा किसी को? बेटा सारे इंपॉर्टेंट तो सारे ही हैं वैसे मैं बताऊं तो। सिमरजीत is Simranjeet is right. हाँ बेटा कल भी इवनिंग में क्लास होगी, कल भी आपकी इवनिंग में क्लास होगी। तो सर्विसेज सारी ही इंपॉर्टेंट है, मैंने आपको वो हाईलाइट करी हैं जो आपको एग्जाम्स में कई बार पूछी पूछी गई हैं, मैंने आपको वो हाईलाइट करी, करनी आपको सारी है। अगर आपको सिर्फ वही करवानी होती जो इंपॉर्टेंट है, जो आपके एग्जाम्स में पहले आई हैं, तो मैं वो तो मैं पहले करवा खत्म कर देता। ये सारी सर्विसेज करवाई मैंने ताकि आप एग्जाम में कुछ भी आए तो आप तैयार हैं उस चीज़ के लिए। ठीक है बेटा। सर RCM चैप्टर में तो और भी टॉपिक्स हैं बेटा, देखो हाँ बेटा जो इंपॉर्टेंट है मैंने वो हाईलाइट करी है। एक बच्चा कह रहा है तनिष शर्मा कि सर RCM चैप्टर में और भी टॉपिक्स हैं। बेटा टॉपिक्स के हिसाब से आप ऐसे मत चलो कि सर RCM में आपने ये चीज़ RCM में क्यों नहीं करवाई। बेटा मैंने बहुत सारी चीज़ें आपको रजिस्ट्रेशन में करवा दी हैं, बहुत सारी चीज़ें। तो मैं आपको कॉन्सेप्ट सारे करवाऊंगा। अगर आप सोचिए कि सर आपने ये वाला टॉपिक नहीं करवाया तो बेटा नाम कुछ और हो सकता है, मैं शायद उसको बाद में कवर करूं, ठीक है, या फिर मैं उसको पहले कवर कर दूं। तो आपको सारे कॉन्सेप्ट मैं पूरे करवाऊंगा, don't worry about it. नहीं बेटा, और जो टॉपिक्स हैं वो नहीं करने, उनको मैं कहीं ना कहीं आगे कवर करवा दूंगा, या तो या वो आप पहले कवर हो चुके होंगे, don't worry about it. ठीक है बेटा। प्रैक्टिकल हम धीरे धीरे स्टार्ट करते रहते हैं जैसे जैसे आते हैं। जैसे RCM में हमने काफ़ी सारे क्वेश्चंस करे हैं और प्रैक्टिकल के आपको पीडीएफ नोट्स में भी दिख गए होंगे। और आगे की जो भी हमारी क्लासेज होंगी, जो जैसी जैसी हम कॉन्सेप्ट खत्म कर लेंगे, हम थ्योरी, हम प्रैक्टिकल क्वेश्चंस भी उसी टाइम कवर करेंगे। जैसे ही हम थ्योरी का पार्ट कॉन्सेप्चुअल खत्म कर लेंगे, हम उसके बाद ही प्रैक्टिकल क्वेश्चंस भी कवर करेंगे, don't worry. ठीक है बेटा।